आज की कहानी आपको सच में ये सोचने पर मजबूर कर देगी, क्या वाकई में किसी चीज़ को हासिल करने की कोई उम्र होती है। एक 84 साल का बूढ़ा आदमी जिसका नाम किमानी है, उसने कुछ ऐसा करके दिखा दिया जिसके बाद उसका नाम दुनिया के गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज हो गया। पर 80 साल की उम्र में ऐसा उसने क्या किया, चलिए जानते हैं। आज की कहानी शुरू होती है केन्या के एक छोटे से गांव से, जहां पर सभी लोग रेडियो को बड़े ही ध्यान से सुन रहे हैं, क्योंकि आज सरकार ने एक ऐलान किया है कि बढ़ती जाहिलियत को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने आज से सभी के लिए स्कूल फ्री कर दिया है, साथ में एक टाइम की मील भी। जिसके बाद क्या था, गांव के सभी पेरेंट्स अपने बच्चों के साथ गांव के स्कूल में उमड़ पड़ते हैं। वहां के प्रिंसिपल जूलिया उन सभी को शांति रखने को कहती है, लेकिन इसी बीच वहां कुछ अनोखा होता है जो आज तक किसी ने नहीं देखा। हम एक 80 साल के बुजुर्ग को देखते हैं जो डंडा लिए स्कूल की ओर बढ़ता चला आ रहा है, पर तब तक गेट बंद हो गया है, लेकिन वो फिर भी अंदर आने की जिद करता है। वहां का टीचर एल्बर्ट जूलिया को बुलाता है जो किमानी से बात करती है। उसके हाथ में एक कटिंग थी जिसको देखकर वो समझ गई थी कि वो भी स्कूल में पढ़ना चाहता है। लेकिन जूलिया बताती है कि ये स्कूल सिर्फ बच्चों का है, पर किमानी का कहना था कि उसने तो रेडियो पर सुना है कि स्कूल सभी के लिए फ्री है, तो फिर मैं अंदर क्यों नहीं जा सकता। लेकिन एल्बर्ट उसे वहां से जाने को कहता है, क्योंकि अगर उन्होंने उसे स्कूल में दाखिला दे दिया तो उनकी बदनामी होगी और पेरेंट्स भी ऐतराज करेंगे। इसीलिए किमानी आज उदास मन के साथ लौट जाता है, लेकिन उसके हौसलों में दम है, जिसकी किस्मत खुद ऊपर वाला अपने हाथों से लिखता है, वो ज़रूर कुछ बड़ा करता है। किमानी के साथ भी ऐसा ही कुछ होने वाला है दोस्तों, बस देखते जाइए आप। अगले दिन से क्लासेस शुरू हो जाती हैं। टीचर कम होने के कारण जूलिया खुद ही क्लास लेती है। तभी वहां एल्बर्ट उसे कहता है कि वो आज फिर आया है। जब वो बाहर जाती है तो देखती है कि वहां पर किमानी खड़ा है। वो उसे हैरानी से पूछती है कि आखिर तुम इस उम्र में क्यों पढ़ना चाहते हो, तो वो जवाब देते हुए कहता है क्योंकि मुझे अनपढ़ होते हुए मरना नहीं है। ये सुनकर जूलिया को उसके लिए हमदर्दी होती है, लेकिन वो मजबूर है क्योंकि ऐसा करने पर उसके अधिकारी उसे जॉब से निकाल देंगे। इसीलिए एल्बर्ट उसे बताता है कि तुम ऐसे स्कूल कभी नहीं आ सकते हो, उसके लिए तुम्हें यूनिफॉर्म, पेन, पेंसिल, बुक चाहिए होगी। वो अच्छे से जानता है कि उसकी हालत ठीक नहीं है और वो कभी भी इन चीज़ों को खरीद नहीं पाएगा। लेकिन दोस्तों, जो कुछ करने की ठान लेता है वो उसको पूरा करके ही छोड़ता है। आखिर एक इंसान ही था जिसकी जिद के आगे एक पहाड़ ने अपने दो टुकड़े कर दिए। जी हाँ, आप जानते होंगे वो कौन है, मांझी। वेल, कहानी पर आते हैं। इधर किमानी परेशान होने लगता है। सभी गांव वाले उसका मजाक बनाते हैं, उसे ताने देते हैं कि अपनी आखिरी दिनों में वो अब बच्चा बनने चला है। लेकिन इस समय पर किमानी बहरा हो चुका है, उसे कोई भी चीज़ सुनाई नहीं दे रही है। एक रात उसे एक सुझाव आता है, क्यों ना वो अपनी मुर्गियों को बेच दे, शायद कुछ बात बन जाए। सुबह होने पर वो ऐसा ही करता और जो कुछ पैसे मिलते हैं वो उसे कुछ कपड़े लेता है, पेंसिल और कुछ किताबें भी।
फिर घर आकर उन कपड़ों को खुद के साइज के हिसाब से सिल लेता है और इस इंतज़ार में बैठ जाता है कि कल के दिन उसे कोई नहीं रोकेगा, क्योंकि उसके पास तो अब सब कुछ है। इसीलिए जैसे ही सुबह होती है वो एकदम तैयार होकर पहुंच जाता है एक बार फिर से स्कूल के गेट पर, जहां जूलिया उसको यूनिफॉर्म देखकर हैरान थी। उसे यकीन हो गया था कि इस शख्स ने अब ठान लिया है, अब ये किसी को रोकने से नहीं रुकने वाला। अब वो उसे सवाल करती है कि जब इन बच्चों के माता पिता मुझसे पूछेंगे कि मैंने तुम्हें यहाँ क्यों दाखिला दिया तो मैं उनसे क्या कहूँगी। किमानी कहता है कि उनसे बोलना कि मैं एक अच्छा इंसान बनूंगा, मैं बहुत हार्ड वर्किंग हूँ। ये सुनकर वो उसकी ज़िंदगी की पहली स्टेप का दरवाज़ा खोल देती है और किमानी पहली बार स्कूल में कदम रखता है। लेकिन एल्बर्ट इस बात से खुश नहीं था क्योंकि ऐसे उनकी जॉब भी जा सकती है। लेकिन जूलिया उसे अंदर ले जाती है, सभी बच्चों से मिलवाती है। आज उसकी पहली क्लास है। यहाँ जूलिया सभी को अल्फ़ाबेट ए लिखने को कहती है। सभी आसानी से लिख लेते हैं, लेकिन किमानी ने ज़िंदगी में पहली बार पेंसिल पकड़ी है, वो भी गलत तरीके से। जिस चीज़ को जूलिया देखकर समझ जाती है, इसीलिए वो उसके पास जाकर उसे सही तरीका बताती है। वो बहुत खुश था कि आज उसने पहली बार कुछ लिखने की कोशिश की है। दोस्तों, किमानी एक अच्छा इंसान है, सभी की इज्जत करता है। जिस जगह पर वो बैठा है वहाँ उसकी उम्र का कोई भी नहीं है, लेकिन वो फिर भी सभी से बहुत प्यार से बात करता है और मिलजुल कर रहता है। कुछ घंटों के बाद स्कूल खत्म हो जाता है। सभी के साथ किमानी भी बाहर आता है। अभी एक बच्चे के पिता की नज़र उस पर पड़ जाती है। वो ये देखकर हैरान था कि वो स्कूल से बाहर निकल रहा है, इसीलिए वो अपने बेटे से पूछता है कि आखिर किमानी उसके स्कूल में क्या कर रहा है। वो बताता है कि वो तो उसकी ही क्लास में पढ़ता है और ये जानकर वो हैरान था। उधर किमानी जिस जिस रास्ते से जाता है सभी गांव वाले उसे देखकर उल्टा सीधा ताना मारते हैं, उसकी ड्रेस का मजाक बनाते हैं, लेकिन किमानी अपने रास्ते पर चलता रहता है। उधर जूलिया का हस्बैंड कहता है कि उसे शहर जाकर सेटल हो जाना चाहिए, लेकिन जूलिया को इस गांव की फिक्र है, उसके ऊपर इन बच्चों की जिम्मेदारी है, ऐसे वो उन्हें बीच में छोड़कर तो नहीं जा सकती। उधर किमानी ने जो भी कुछ स्कूल में पढ़ा था वो उसे दोहराता है और सीखने की कोशिश करता है, लेकिन उसी दौरान उसके गेट पर कोई दस्तक देता है। जब वो करीब जाता है तो देखता है कि अगर वो स्कूल गया तो बहुत बुरा हाल होगा उसका, क्योंकि वो जगह बच्चों के लिए है। तभी किमानी को अपना अतीत याद आ जाता है, वो दौर जब केन्या जैसे न जाने कितने देशों पर अंग्रेज़ों की हुकूमत थी, तब ब्लैक लोगों को गुलाम बनाकर रखा जाता था, जिसमें से किमानी का परिवार भी शामिल था। और वो इस डर से उस रात पूरी रात सो नहीं पाता कि आखिर वो कौन था। उसने उस लड़ाई में बहुत कुछ खोया है। वेल आगे हम जानेंगे कि आखिर क्या क्या हुआ था। खैर अगली सुबह होती है और सब बच्चे आज बहुत खुश हैं क्योंकि उन्हें एक एक करके ब्लैक बोर्ड पर लिखने के लिए बुलाया जा रहा था। किमानी की बारी आती है, लेकिन आज वो कुछ अच्छा महसूस नहीं कर रहा है, किसी और ही दुनिया में वो खोया हुआ है। जूलिया बार बार उसे पुकार रही है, लेकिन उसे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है। तभी वहां पर एल्बर्ट आकर सभी बच्चों की किताबों को चेक करता है। जब वो किमानी की किताब को चेक करता है तो देखता है कि उसकी पेंसिल टूट गई है।
वो उसे पास में रखे शार्पनर से शार्प करने को कहता है, लेकिन वहां जाकर किमानी को फिर से अपना अतीत याद आता है, वो दिन जब अंग्रेजों ने उसे जलील किया था, उसके कान में पेंसिल घुसा दिया था, जिसकी वजह से आज भी उसे कम सुनाई देता है। अब लंच ब्रेक में जूलिया उससे पूछती है कि आज उसे क्या हुआ है, वो कुछ बोल क्यों नहीं रहा है। लेकिन किमानी कुछ जवाब नहीं देता और वहीं चुपचाप बैठा रहता है। कुछ देर बाद उसके पास कुछ बच्चे आते हैं जो उसे उसके हाथ में पहने हुए कड़े के बारे में पूछते हैं। किमानी अपने क्लास में पढ़ने वाले बच्चों से काफ़ी करीब है, इसीलिए वो उन्हें बताता है कि वो पहले गुलाम हुआ करता था और उस समय पर गुलामों को पहचानने के लिए उन्हें एक कड़ा पहना दिया जाता था। उसकी कहानी सुनकर वहां बच्चों की भीड़ इकट्ठा होने लगती है। उसकी कहानी सुनकर वहां बच्चों की भीड़ इकट्ठा होने लगती है, जिसको देखकर एल्बर्ट कुछ खास खुश नहीं था, क्योंकि वो सबका चहीता बनता जा रहा है। धीरे धीरे समय बीतना शुरू हो जाता है। किमानी अब पढ़ाई में और अच्छा हो गया, उसे चीज़ें समझ आने लगी है। लेकिन एक दिन जब वो बच्चों को लड़ते हुए देखता है तो फौरन उनके पास जाकर उन्हें अलग करने लगता है, लेकिन वो लड़का उसे ही मारना शुरू कर देता है, जिससे कि एल्बर्ट को लगता है कि किमानी उसे मार रहा है। इस चीज़ से वहां पर थोड़ा हड़कंप मच जाता है। इत्तेफाक से वहां पर उस दिन प्रोतो नाम का काउंसलर भी आया हुआ था, जो किमानी के पास जाकर उसे बहुत सुनाता है और साथ में जूलिया से कहता है कि इसको बड़ों बच्चों के स्कूल में डालो, ये यहाँ पर क्या कर रहा है। लेकिन वो उसे समझाती है कि किमानी एक फ्रीडम फाइटर है, उसने कभी कुछ नहीं पढ़ा, इसीलिए पहले उसे बेस को स्ट्रॉन्ग करना होगा। लेकिन प्रोतो को किमानी से नहीं बल्कि उसकी जात से नफरत है। उसका कहना है कि जिस जाति से किमानी बिलोंग करता है उन्होंने हमेशा अंग्रेज़ों की गुलामी करी है, ना कि उसकी जाति की तरह जिन्होंने इस देश की आज़ादी के लिए लड़ा है, खुद के परिवार की जान दी है। पर जूलिया उन्हें समझाती है कि जो हमारे पूर्वजों ने सालों पहले किया उसकी सज़ा हम दूसरे लोगों को क्यों दें। अब केन्या आज़ाद है, लेकिन यहाँ किमानी को प्रोतो की बात अच्छी नहीं लगती, इसीलिए वो उसे गुस्से में कहता है कि वो गलत कह रहा है, हमने अपना सब कुछ खो दिया, लेकिन तुम लोगों ने हमेशा अंग्रेज़ों के तलवे चाटे। इस बात से जूलिया थोड़ी नाराज़ हो जाती है और बोलती है कि अगर उसने सच में अपने देश के लिए लड़ा होता तो आज वो जिंदा नहीं होता। तब किमानी पहली बार उसके सामने अपनी अतीत की किताब खोलता है और बताता है कि उसे 13 साल गुलाम बनाकर रखा गया, उस दौर में न जाने क्या क्या करवाया गया, लेकिन उसने सब कुछ सहा। लेकिन एक दिन उसकी बीवी और उसके 3 साल की बच्ची को उसके सामने निर्वस्त्र कर दिया गया और फिर सभी ने उसे जलील किया और फिर उन अंग्रेज़ों ने उन्हें मेरी आंखों के सामने गोली मार दिया। मैं कुछ कर नहीं सका, इससे ज़्यादा क्या सबूत चाहिए मेरी देशभक्ति का। मेरे परिवार का खून मिला है इस देश की मिट्टी में। उसकी बातें सुनकर जूलिया बिल्कुल चुप हो जाती है। उसे समझ आ गया था कि वो आखिर उस दिन इतना चुप क्यों था, लेकिन अभी भी वो उसे पढ़ाना चाहती है, उसके लिए कुछ करना चाहती है। लेकिन प्रोटो का ऑर्डर है कि उसे शहर जाना होगा, वहाँ बड़े बच्चों के स्कूल में पढ़ना होगा। लेकिन जूलिया हार नहीं मानती, वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में जाती है, वहाँ उन्हें सब कुछ समझाती है, पर उसके हाथ यहाँ पर निराशा ही लगती है।
ये बात वो किमानी को आकर बताती है, जिसके बाद वो फैसला करता है कि ठीक है, वो शहर जाएगा जो उसके गांव से 7 किलोमीटर दूर है। उसके पास बस के पैसे नहीं है, इसीलिए अपनी लाठी के सहारे उन 7 किलोमीटर को नाप डालता है और पहुंच गया वो शहर में, जहां पर उसके लिए अलग ही दुनिया थी। लोग भाग रहे हैं, सब कुछ परे था। जब वो स्कूल जाता है तो वहाँ पर भी जो बच्चे थे उनके अंदर पढ़ने की बिल्कुल भी इच्छा नहीं थी। किमानी को कुछ समझ नहीं आ रहा था जो कुछ भी वहाँ पर पढ़ाया जा रहा था, क्योंकि अभी तो उसने कुछ दिन पहले ही पढ़ना लिखना सीखा है और इतनी जल्दी इतनी एडवांस पढ़ाई वो कहाँ से समझ पाएगा। इसीलिए वो लौट आता है और जूलिया को सब कुछ बताता है। उसे ये भी बताता है कि कुछ सालों पहले जब उसने आज़ादी की लड़ाई लड़ी तो उसे प्रेसिडेंट की ओर से एक लेटर आया था, पर अफसोस कि अनपढ़ होने की वजह से वो उस लेटर को पढ़ नहीं पाया और तब उसने ठाना कि वो एक दिन इसे खुद से पढ़ेगा। वो जूलिया का हाथ पकड़ लेता है और उसे गुजारिश करता है कि उसे कैसी भी करके पढ़ना सिखा दे। उसके सामने वो भीख मांग रहा था। जूलिया भी उसकी मदद करना चाहती है, इसीलिए वो प्रोतो को कॉल करके उससे रिक्वेस्ट करती है कि किमानी को स्कूल में आने दिया जाए। लेकिन जब आपका धर्म और आपकी जात के चक्कर में पड़ जाते हैं तो उसे सिर्फ दूसरे इंसान में सिर्फ आपको दुश्मन दिखाई देता है। यही सेम चीज़ प्रोतो के साथ भी हो रही थी। आज उसकी धर्म और जाति की नफरत की वजह से एक इंसान के सपने टूट जाते हैं। किमानी लौट जाता है और जूलिया कुछ नहीं कर पाती। अब अगली सुबह वो लौट कर एक बार फिर स्कूल आता है और सभी बच्चों से अलविदा कहने के लिए। इतने ही दिनों में वो बच्चों से बहुत ही करीब आ गए थे, इसीलिए वो उनके लिए एक आखिरी गुड बाय कहकर जाएगा। ये चीज़ जब जूलिया देखती उसे देखा नहीं जाता, तभी उसे एक विचार आता है और वो किमानी के पास जाकर कहती है कि आज से तुम स्टूडेंट के तौर पर नहीं बल्कि एक सहायक के तौर पर स्कूल आओगे। जब भी मौका मिले। अब धीरे धीरे करके किमानी की बातें शहर तक पहुंचने लगी थी। वहां पर लोग बातें करने लगे थे कि एक 80 साल का बूढ़ा आदमी स्कूल जा रहा है और देखते ही देखते वो मशहूर भी होने लगा था। उसके इंटरव्यू के लिए दुनिया भर से लोग आने लगे थे, जिनके बीच में जूलिया भी मशहूर हो गई थी। लोग उसे किमानी की मसीहा के तौर पर देख रहे थे क्योंकि उसने ही उसे पढ़ाने के लिए इतना संघर्ष किया था। लेकिन जब ये चीज़ गांव वालों को पता चलती है तो वो जूलिया से चिढ़ने लगते हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि वो ये सब खुद को मशहूर करने के लिए कर रही है। सभी पेरेंट्स स्कूल की ओर बढ़ते हैं और जूलिया पर चढ़ पड़ते हैं, लेकिन वो उन्हें समझाने की बहुत कोशिश करती है और इतने में वहां पर प्रोतो आ जाता है। उससे कहता है कि तुम्हें उसे जॉब से निकालना होगा, क्या तुम्हें उसकी जात के बारे में पता नहीं है? वो किसी के सगे नहीं होते। इस बात से जूलिया को गुस्सा आ जाता और उसे जवाब देते हुए कहती है कि जो कुछ भी हुआ वो सब अतीत बन गया है, आपके और मेरे लिए यही बेहतर होगा कि हम आगे के बारे में सोचें। मैं फिर कह रही हूँ, मैं अपना फैसला नहीं बदलूंगी। क्योंकि प्रोतो के जाने के बाद उसके पास एक धमकी भरा कॉल भी आता है। कहानी आगे बढ़ती है। एक दिन स्कूल के पास उसे कुछ लोग आते हैं जो उसे इस काम से बहुत खुश थे, लेकिन इतने में वहां पर हम उसी बच्चे के पिता को देखते हैं जिसने सबसे पहले किमानी को देखा था। उसका नाम कमाओ होता है। वो जूलिया को धमकाता है कि उसे किमानी के इंटरव्यू के लिए जो पैसे लिए हैं वो उसे चाहिए, वरना बहुत बुरा होगा। लेकिन जूलिया ने तो कोई पैसे लिए ही नहीं है। पर जूलिया अब डरने लगी है क्योंकि वो अकेले रहती है, इसीलिए वो चार्ल्स को कॉल करके उसे घर बुला लेती है। पर कोई चार्ल्स के पास फ़ोन करके उसे झूठ कहता है कि उसकी बीवी उसकी गैर हाजिरी में किसी और के साथ रहती है। ये जो कोई भी था वो उन दोनों के रिश्ते को तोड़ना चाहता था ताकि जूलिया कमज़ोर पड़ जाए। पर इतना सब कुछ बस एक 80 साल के बूढ़े आदमी को पढ़ने से रोकने के लिए किया जा रहा है। इससे ये साफ पता चल रहा है कि अगर जिस दिन किमानी ने पढ़ लिख लिया उस दिन जो तमाचा इन गांव वालों के मुंह पर लगेगा वो उसे बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। उधर जब अगले दिन किमानी स्कूल जाने वाला था तो कमाओ उसके रास्ता रोक लेता है और कहता है कि जो भी कुछ पैसे मिले हैं तुम्हें वो लाओ मुझे दे दो। पर किमानी कहता है कि मुझे कुछ मिला ही नहीं। लेकिन कमाओ को ये बात हजम नहीं होती, इसीलिए वो कुछ लोगों को इकट्ठा करता और फिर स्कूल पर हमला करवाने को कहता है। अब सभी मान भी जाते हैं, लेकिन जब किमानी इस चीज़ को देखता है तो उन सभी को वहाँ से मार कर भगा देता है, क्योंकि वो एक फ्रीडम फाइटर है। उसने ऐसा पहले भी बहुत बार किया है। उनके जाने के बाद वो कमाओ के बेटे के पास जाता है और उसे दोस्ती करने की कोशिश करता है। उसे समझाता भी है कि कैसे वो अपनी पढ़ाई को ज़्यादा समय तक याद रख सकता है। ऐसा करने पर वो ज़्यादा जल्दी भूलेगा नहीं। कहानी आगे बढ़ती है और एक दिन जूलिया के पास एक लेटर आता है जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की ओर से था। इस लेटर में था कि उसका ट्रांसफ़र कर दिया गया है, यानी कि अब उसे यहाँ से बहुत दूर जाना होगा। ये बात वो चार्ल्स को भी बताती है तो वो रिज़ाइन देने को कहता है। लेकिन जूलिया अपनी जॉब के प्रति बहुत ही करीब है, वो बच्चों को पढ़ाना नहीं छोड़ सकती। उसके इस फैसले को सुनकर चार्ल्स को यकीन हो जाता है कि शायद उसकी बीवी का किसी के साथ अफेयर है, जिस चीज़ को लेकर उन दोनों के बीच में बहस भी होती है। लेकिन जूलिया अपना फैसला नहीं बदलती। उस दिन वो किमानी के घर जाकर उसे कल फेयरवेल में आने के लिए इन्विटेशन देती है। वो उसे रिक्वेस्ट करता है कि उसे भी वो अपने साथ ले जाए, लेकिन अब जूलिया कोई भी मुसीबत मोल नहीं लेना चाहती, इसीलिए वो मना करके वहाँ से चली जाती है। अब नेक्स्ट डे फेयरवेल होता है, सभी बच्चे वहाँ पर मौजूद होते हैं, लेकिन जूलिया बहुत ही ज़्यादा इमोशनल होती है क्योंकि उसका सबसे अच्छा स्टूडेंट वहाँ पर नहीं था। वो दूर खड़ा उसे देखता रहता और फिर से वहीं अपने कदम मोड़ लेता है। अब 2 महीने के बाद वहाँ पर एक नया प्रिंसिपल आती है। प्रोतो और सभी पेरेंट्स उसका बहुत अच्छे से स्वागत करते हैं, लेकिन बच्चों को वो पसंद नहीं आती, उन्हें तो वही अपनी पुरानी प्रिंसिपल ही चाहिए थी। इसीलिए वो गेट को बंद कर देते हैं और उस पर पत्थर फेंकना शुरू कर देते हैं, जिस चीज़ को देखकर वो लेडी वहाँ से भाग जाती है और फिर से किसी नए प्रिंसिपल का इंतज़ार में सभी बैठ जाते हैं। पर वहाँ किमानी कुछ अलग करता है। वो अपना आखिरी जानवर बेचकर शहर जाता है और वहाँ मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के ऑफिस जाता है। उसे इंतज़ार करने को कहा जाता है, लेकिन किमानी के पास इतना समय नहीं है, इसीलिए वो सीधा ही चेयरमैन के पास पहुंच जाता है और उसे अपने संघर्षों के बारे में बताने लगता है। वो लोग किमानी को पहले से जानते थे, तो वो कहता है कि जिस जगह पर आप बैठे हुए हैं वहाँ सालों पहले क्वीन का राज था।
वो तो चली गई, लेकिन उनकी सोच अभी भी आप लोगों के अंदर रह गई। मैंने इस देश के लिए कुर्बानी दी है, क्या आप लोगों को देखना है? ये बोलकर किमानी अपनी शर्ट उतारता और अपने उन जख्मों को दिखाता है जो अंग्रेज़ों ने न जाने कितने साल तक उसे दिए। अब जब हमारे देश के बच्चों को पढ़ाने की एक औरत ने अपना सब कुछ दाव पर लगा दिया तो आपने उसका ट्रांसफ़र कर दिया, ये सही नहीं हुआ। अंग्रेज़ों ने मुझे बहुत दर्द दिया है, लेकिन मैं खड़ा रहा और उनसे लड़ता रहा। हमें अपने अतीत से सीखना होगा और बेहतर बनना होगा। हमें अच्छे टीचर की ज़रूरत है। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। उसकी सारी बातें सुनकर सभी लोगों की आंखें झुक जाती है। उन्हें एहसास होता है कि उन्होंने कहीं ना कहीं गलत किया। हालांकि उसे किसी भी चीज़ के बदलने की कोई उम्मीद नहीं थी, लेकिन एक दिन फिर गेट पर कोई आता है और वो थी जूलिया। सभी बच्चे उसकी ओर दौड़ पड़ते हैं और वो परमानेंटली यहाँ आ गई है, सिर्फ किमानी की वजह से। इसीलिए आज वो फाइनली उस लेटर को लेकर आता जो प्रेसिडेंट ने उसे दिया था, क्योंकि अब उसे पढ़ना आ गया है, लेकिन अभी भी कुछ ऐसे वर्ड हैं जो वो पढ़ नहीं सकता। इसीलिए एल्बर्ट उसे पढ़ना शुरू करता है, जिसमें प्रेसिडेंट ऑफ केन्या उसकी इस कुर्बानी के लिए उसका शुक्रिया अदा करते हैं। उसने इस देश के लिए सालों तक अत्याचार सहा है। उस काल कोठरी में न जाने क्या क्या देखा है। जब अंग्रेज़ों ने उसके सामने उसके परिवार को मार दिया, उस चीज़ को वो लौटा तो नहीं सकते, लेकिन हाँ, वो उसके साथ खड़े हैं। ये पूरे लेटर को सुनकर जूलिया को समझ आ गया था कि जो दर्द और तकलीफ किमानी ने सहा है वो कोई मजाक नहीं है और ना ही हर किसी की बात है। वहीं किमानी को भी सुकून मिल गया है, शायद उसे अपनी मंजिल मिल गई है। यहाँ हमें बताया जाता है कि हकीकत में उस दिन के बाद से किमानी को यूनाइटेड नेशन में बुलाया गया, जहाँ पर उसने एक स्पीच दी उन लोगों के सामने जो दुनिया को चलाते हैं। और यही है शिक्षा की ताकत। किमानी दुनिया का पहला इंसान है जिसने 80 साल की उम्र में प्राइमरी स्कूल में पढ़ना शुरू किया। इसके बाद उन्हें अमेरिका में एक घर भी दिया गया वहाँ की सरकार के द्वारा, जहाँ पर उनकी ज़िंदगी बहुत ही बेहतर हो गई। उनके पास अच्छे पैसे भी आ गए, जिसकी मदद से उन्होंने अपने आखिरी लम्हे सुकून से काटे। और फिर साल 2009 में उन्होंने अपनी आखिरी सांस ली। I hope आप लोग समझ गए होंगे कि पढ़ाई कितनी ज़रूरी है और आप पढ़कर क्या क्या कर सकते हैं। वेल, आपको कहानी कैसे लगी नीचे comment करके ज़रूर बताएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much watching. Peace out.